गोड मॉनिंग अलोफ यू ट्वेल्थ फिजिक्स के अंतरगत हम बात कर रहे हैं प्रत्यावर्ति धारा परिपत का और प्रत्यावर्ति धारा परिपत के इस जिर्णे में आज हम बात करने जा रहे हैं कि यदि प्रत्यावर्ति धारा परिपत में केवल कुंडली लगा हूँ कुंड़ी लगा हूँ तो हम भी आज बाट करने जा रहे हैं, प्रत्यवर्ति धारा बर्मद में के वड़ कुंड़ी लगा हूँ तो उसको हम डाइग्राम के मात्य में शेश्रों कर रहे हैं मानने यह एक कुंड़ी है जटकी इसका स्वा प्रियंगुणांक अगर हम एल माल लेते हैं तो उस हिस्ति में कुंडली के सिरो पर उत्पन विद्धुवांतर को भी कर जो सुत्र भुजाता है भी जिरो साइन होने का थी पैते ने धारा के लिए हम ने लिया हुआ इसके बारे में पूरा जानकारी दे दिया है तो डायके न अतंब फेराणे के द्वितिरयमानुसार हमको यह पता है कि फेराणे के द्वितिरयमास्वानुसार किसी भी कुंडली में प्रिजिद्वाहंपल सदर्चु में के यह Osmadhira पर हमने निकाला हुआ है V is equal to d5i dt जाना 5 का जुमान होता है वो l i है जहां l स्वाप्रेनर होना को प्रदरशित करता है तो उस सती में अगर हम देखते हैं तो V is equal to d by dt, l i और l पहरा देखा तो d i by dt है इस आधार में हम देख सकते हैं d i by dt which is equal to v upon l जहां v कमान हमारे पास है v0 sin omega t और अपर l अब हम क्या कर रहें इस dt को धर ट्रांसपोर करते हैं तो d i is equal to v0 sin omega t upon l into d t दोनों बक्षों में हम integrate करने रहें तो इस प्रकार अगर हम integrate करते हैं तो d i का integration हो जाएगा with the respect of i result हो जाएगा i और यहां पर v0 upon l constant sin omega t dt हमको बहुत अच्छे से पता है कि sin dx का integration होता है वो minus cos x है और अगर sin ax है तो minus cos ax upon a transfer हो जाता है कि यहां पर हम बात करने जाएगा integration का तो i is equal to v0 upon l sin का integration होगा वो होगा minus cos omega t कि तो t जो है वो अकेला दे है उसके सांसांत omega मोजू थी यह लिखाई दे है omega तो यह omega constant होने कारण ही अपन में transfer हो जाएगा according to the integration rules तो इस आधार में हम भी बोल सकते हैं कि sin omega t का जो integration होगा वो होगा minus cos omega t upon omega तो यहां से i is equal to minus v0 upon omega l cos omega t हम क्या कर रहे हैं v0 upon omega l को इसको मान रहे हैं i0 और अगर i0 मानते हैं तो उस इसकी में हमारा equation होगा i0 cos omega t i0 cos omega t i is equal to minus i0 cos को लिखा जा सकता है sin pi by 2 minus omega t cos sin minus theta which is equal to cos theta होता है यह minus जो है हम अंदर transfer कर देते हैं तो i0 sin यह होजाएगा omega t minus pi by 2 हमने minus को transfer कर दिया हुआ है अंदर क्योंकि हमको बता है sin minus theta which is equal to minus sin theta तो इस आधार पर हमारे पास जो equation आया हुआ है i is equal to i0 sin omega t minus pi by 2 तो अगर हम यहाँ पर ध्यान दे तो voltage b is equal to v0 sin omega t है जरके धारा i0 sin omega t minus pi by 2 मतलब यहाँ पर pi by 2 का जो है वो कलांतर produce हो चुका है तो उस इस सिदी में अगर हम बात करें तो bondage और धारा के मत्ये pi by 2 का कलांतर उत्पन हो जाता है तो निशित तोर पे हम बात करें थे कि धारा अगर प्रत्यवति धारा परिपत में के वर्पुलेली लगा हो तो धारा और voltage की साथ धार पर एक दूसरे के according हो हुए तो निशित तोर पे हमको दिखाए रहा है कि जो विखाओ है भी is equal to zero sin omega t मतलब sin के साथ सर्क omega t है जब कि जब हम calculate करने के बात analysis करने के बात धारा कमान निकाने है तो धारा कमान i is equal to i zero sin omega t minus pi by 2 अब बात करने जा रहे हैं हम थोड़ असका इसके प्रतिरोध के बारे में तो चलिए जैसा कि बताया गया है कि जो प्रतिरोध होता है कुंडिली की लगा हुआ है तो उसे हम प्रत्यवर्ति धारा परिपत में प्रति घात की नाम से खानते है प्रत्यवर्ति धारा परिपत में जो रुकावने जो प्रतिरोध उत्पन होता है उसको यदि कुंडिली लगा हुआ है तो उसे सित्य में उसको हम नाम देते हैं प्रति घात और उसे सद्य हम एक से दर्शा रहेंगे तो यहां पर हम बात करने जा रहे हैं चुनकि जो है इसलिए प्रतिरोध को निली लगा हुआ है इसलिए प्रतिरोध को हम प्रतिधात को बनेंगे और को x से करेंगे त्सक्राइव झ किना एकश से एकस है ये जल गौत अब धूरा सा बात कर लेते हैं फेसर एक का कूकि इसी-स इसे थे फेसर आरेच के बारे के भाणाकर तो विशेस तोर पे ध्याम रखेंगे, क्या क्या होता है, कि प्रत्य अमर्ति धारा परिपत में धारा और गोल्डेज की बीच में संबंध दर्शाने वाले ग्राफ को फिल्जर आरेक कहा जाता है, तो आए हम संबंध दर्शाने का प्रयास करती है, हम तीन चीज़ें ले चुके हें सबसे पहता ले कुके इसको मिटा दिया जाया हम ने तीन चीजयों की बात की हुई है सबक्रदिरोध में हम प्रतिरोध के बात करते हैं तो आप इस के लिए पिछले वी डिएस देख सकते हैं संधारिक, संधारिक у तो दर्शाएंगे Vr से संधारित्री के लिए Vc से कुंडड़ी के लिए VnC तो सबसे पहने हम बात करने जा रहे हैं Vr की Vr इसलिए क्योंकि हम Vr की बात करें तो गोल्टिज हमारा जो है V0 to V0 sin omega t है उस सब्सक्राइब धारा जो है I0 to I0 sin omega t तो उस आधार पर प्रतिरोद का जो डारेक्शन होगा दोनों का से होगा voltage और करेंट का किम्तो सेकेंड केस में अगर मैं संधारित्री की बात करूं तो वोल्टेज जो है V0 sin omega t है किम्तो धारा जो है omega t plus pi by 2 तो pi by 2 90 degree से वो आगे है तो आगे है तो हम इसको इस रूप में दर्शाले पिर यह basic direction होगा यह pi by 2 जो angle है वो create हो जाला है plus pi by 2 तो उस आधार पर voltage तो भी इसकर V0 sin omega t ही रहगा किम्तों धारा जो है वो i0 sin omega t plus pi by 2 हो जाएगा जनके अगर हम बात करें कुंड़ेणी का तो कुंड़ेणी के लिए voltage का जो माल है V0 sin omega t ही है किम्तों इस सती में अधारा जो है वो minus pi by 2 मतलब इससे minus, minus मतलब ओपर के हो जाएगे यहां पर minus pi by 2 जो है वो हम पो उस आधार पर साथ हो जाएगा कि यहां हमने minus pi by 2 दिया होगा यह minus pi by 2, pi by 2 दिया हो जाएगा तो यह जो direction होगा वो VL का direction होगा यहां पर i is equal to i0 sin omega t minus pi by 2 तो इस आधार पर इसको ग्राफ सो तयार होता है जिसको हम फ्रेजर आरक के नाम से चारते जिसमें पुंड़ली संधारी तरुप्रति दो किनो हमने से लचित किया हुआ है और उस आधार पर धारा और पोल्टेज की जो अगरता और पश्यता है वो सोखी गई है तो अगला जो भी परिपत हमें स्टड़ी करेंगे इसी के बेस पर अनालिसिस करेंगे इसमें इसको जाना बहुत जबती है